नमस्कार मैं हूँ खुश्बुराई एलविश यादव यूट्यूब की दुनिया का काफी बड़ा नाम है और अब ये नाम धीरे-धीरे फिल्म इंडस्ट्री में भी अपनी जगा बनाने की कोशिश कर रहा है बिग बॉस की ट्रॉफी जीतने के बाद एलविश फिल्म इंडस्ट्री में भी कदम रख चुके हैं और जाहिर सी बात है कि उन्हें ये मौका बिग बॉस के वज़े से ही मिला है लेकिन एलविश यादव इसी बिग बॉस की ट्रॉफी को वापस लोटाना चाते हैं सवाल है कि आखिर ऐसा क्या हो गया कि ये अलविश ट्रॉफी वापस लोटाना चाते हैं चलिया आपको भी बताते हैं कि आखिर पूरी बात क्या है दरसल मामला बिग बॉस OTT2 विनर अलविश यादव और रनर अब अभिशेक मलहान के बीच कोल्ड वार को लेकर है दोनों के बीच अभी कोल्ड वार चल रहा है और अभी फिलहाल ये मामला काफी ज्यादा बढ़ गया है इसी लड़ाई के कारण वो बिग बॉस की ट्रॉफी लोटाना चाते हैं अलविश का आरोप है कि अभिशेक ने पैसे देकर अलविश के खिलाफ नेगेटिव पी आर कराया है और अलविश इससे परेशान हो चुके हैं जिसको लेकर उन्होंने एक ब्लॉग बनाया अपने ब्लॉग में अलविश इादव बिग बॉस ओटी टी टू की ट्रॉफी को दिखाते हुए कहते हैं कि भाई इसे ले लो मुझे बख्ष दो इसे लो भाई देख लिया ट्विटर पर पोस्ट वोस्ट यार इसको कुरियर कराओ और हमारा पीछा छोड़ दो इतना ही नहीं आगे तो उन्होंने हाथ तक जोड़ लिया और कहा कि हाथ जोड़ रहा हूँ तुम लोगों के आगे इसे ले जाओ यही में जड़ है यह घोड़ा भी ले जाओ यह भी वही का है बिग बॉस का हमें कुछ नहीं चाहिए भाई क्या ही जिन्दगी हो रखी है हमें चाहिए सुकून प्यार भरी जिन्दगी जैसे हमारी पहले चल रही थी हमें ना चाहिए यह सारी चीज़े वहीं आगे उन्होंने ट्रोफिक को उठाकर उस पर लिखे टेक्स्ट को पढ़ते हुए कहा फिर कहा हूं मैं वैसे ऑन रिकॉर्ड मगर यह चाहिए तो इसे अपने घर लेकर जाओ और यह सारी चीज़े बैक आउट प्लीज प्लीज देख ली मैंने सारी चीज़े मुझे इन सब का जिक्र करना भी नहीं है इतने दिन बाद मैं घर आया हूँ थोड़ी सी देर के लिए हूँ मैं क्या है पूरा मामला अब बात इस मामले की करें तो अभी हाली में एलविश यादव ने एक म्यूजिक वीडियो एक्ट्रिस उर्वशी राउटेला के साथ किया था जिसके बाद से एलविश को ट्रोल किया जाने लगा जिसके बाद इलविश ने वीडियो शेर किया और एक आदमी नाम लेकर अभीशेक मलहान पर तंज कतने लगे इसके बाद जब बात ज्यादा बढ़ने लगी तब अभीशेक मलहान ने ट्विटर पर एक पोस्ट शेर कर इलविश के लिए खास मेसेज लिखा उन्होंने लिखा कि शोशल मीडिया फ्लैटफॉर्म पर मौजूद किसी भी विक्ती के प्रती लोगों को नफरत पैलाते हुए देखकर मेरा दिल तूट जाता है मैं हमेशा पॉजिटिव रहा हूँ और अपनी ग्रोथ और करियर पर फोकस करता हूँ और दूसरों के लिए भी यही चाहता हूँ मैं वास्तव में यही चाहता हूँ अभी फिलाल इस पूरे मामने पर आप क्या कुछ कहना चाहेंगे हमें कमेंट कर जरूर बताए और बाकी की खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले नमस्कार